प्रश्न दो, निम्नलिखित में से प्रत्येक में एक्स स्क्वायर का गुणांक लिखिए। प्रश्न दो का पहला, तो पहला प्रश्न है दो एक्स का घात तीन plus x square plus x. तो एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ पे लिखना है, तो इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, बराबर दो एक्स का घात तीन प्लस एक गुना एक्स स्क्वायर प्लस एक गुना एक्स, इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। यानी एक्स स्क्वायर को एक गुना एक्स स्क्वायर लिखेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। और एक्स को एक गुना एक्स लिखेंगे तो एक गुना एक्स एक्स ही होगा और एक गुना एक्स स्क्वायर क्या होगा, एक्स स्क्वायर। तो सिर्फ एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है तो इसका गुणांक क्या है, एक है, क्योंकि अगर हम एक गुना एक्स स्क्वायर लिखेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो बीच में बिंदु दिए हैं, इसका मतलब क्या है, गुना में है, एक गुना एक्स स्क्वायर। तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हो गया, तो लिखेंगे एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक बराबर एक, यानी यहाँ पे एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या होगा, एक होगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर के आगे कुछ नहीं है तो एक है। जब एक्स स्क्वायर के आगे कुछ नहीं है तो क्या है, एक है, क्योंकि अगर एक से गुना करेंगे तो भी एक्स स्क्वायर ही रहेगा। तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हुआ, एक हुआ। दूसरा, दूसरा में है पाँच माइनस सात एक्स स्क्वायर प्लस एक्स का घात तीन प्लस दो, पाँच माइनस सात एक्स स्क्वायर प्लस एक्स का घात तीन प्लस दो। तो यहाँ पे इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, पाँच प्लस माइनस सात एक्स स्क्वायर प्लस एक गुना एक्स का घात तीन प्लस दो, इस तरह हम इसको लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि x का घात तीन को अगर एक से गुना कर दें तो भी x का घात तीन ही रहेगा। और यहाँ पे क्या किए हैं, बस माइनस सात एक्स स्क्वायर को कोष्टक में ले लिए हैं और इधर प्लस का चिन्ह दे दिए हैं। अगर कोष्टक हटाएंगे तो प्लस माइनस माइनस, यानी फिर से माइनस सात एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। तो लिखेंगे तो क्या पूछ रहा है, एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो लिखेंगे अतः एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक बराबर क्या हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर के साथ क्या है, माइनस सात है, देखिए माइनस सात गुना एक्स स्क्वायर है, ठीक है, एक्स स्क्वायर के आगे क्या है, माइनस सात, इसलिए हम इसको देखिए यहाँ पे प्लस दे के इसको एक साथ किए थे, तो एक्स स्क्वायर के साथ क्या है, माइनस सात, यानी एक्स स्क्वायर का गुणांक हो गया माइनस सात, तो इसका उत्तर हो गया माइनस सात। प्रश्न तीन, तो प्रश्न तीन में है पाई बटा दो, पाई बटा दो x cube plus x minus एक, तो पाई बटा दो x cube plus x minus एक, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक पूछ रहा है, तो इसको हम लिख सकते हैं, देखिए इसको हम क्या लिख सकते हैं, पाई बटा दो, पाई बटा दो एक्स क्यू प्लस शून्य एक्स स्क्वायर, शून्य x square plus x minus एक, इसको इस तरह से लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि शून्य एक्स स्क्वायर लिखने से देखिए ये शून्य है, शून्य को इस तरह से थोड़ा लंबा लिखते हैं यानी शून्य है, तो शून्य एक्स स्क्वायर, तो पाई बटा दो एक्स क्यूब प्लस शून्य गुना एक्स स्क्वायर हम इसको लिख सकते हैं। मान लीजिए यहाँ पे हम बिंदु दे दें तो शून्य गुना एक्स स्क्वायर या शून्य एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं इसको, तो शून्य के साथ एक्स स्क्वायर गुना होगा तो शून्य ही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे तो शून्य गुना एक्स स्क्वायर क्या हो गया, शून्य, क्योंकि शून्य किसी के साथ भी गुना होगा तो क्या हो जाएगा, शून्य, तो ये तो शून्य हो जाएगा, तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा है शून्य गुना एक्स स्क्वायर लिखने पर इस व्यंजक के बीच में, क्योंकि ये तो शून्य हो जाएगा। तो एक्स स्क्वायर का जब इसमें एक्स स्क्वायर नहीं है कहीं, देखिए इसमें एक्स स्क्वायर कहीं नहीं दिख रहा है, ठीक है, इस व्यंजक में, तो हम लिख सकते हैं शून्य गुना एक्स स्क्वायर, इस व्यंजक के बीच में या कहीं पे भी शून्य गुना एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हो गया, तो लिखेंगे अतः एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक बराबर शून्य, यानी जहाँ पे एक्स स्क्वायर नहीं दिखे, जैसे इस व्यंजक में एक्स स्क्वायर नहीं दिख रहा है तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर तो इसमें है ही नहीं। तो शून्य गुना एक्स स्क्वायर हम लिख सकते हैं, क्योंकि शून्य गुना एक्स स्क्वायर शून्य आ जाएगा, यानी एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या होगा, शून्य होगा। तो पाई बटा दो x cube plus x minus एक में एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हो जाएगा, शून्य। प्रश्न चार, रूट दो एक्स माइनस एक, रूट दो एक्स माइनस एक, तो इसको हम इस तरह लिख लेंगे। यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर नहीं है तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, शून्य गुना एक्स स्क्वायर प्लस रूट दो एक्स माइनस एक, इस तरह लिख सकते हैं इस व्यंजक को, क्योंकि एक्स स्क्वायर को अगर शून्य से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो शून्य जोड़ रूट दो एक्स माइनस एक, तो शून्य में अगर इसको जोड़ दें तो कितना हो जाएगा, रूट दो एक्स माइनस एक। तो जब इस व्यंजक में एक्स स्क्वायर नहीं है तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, शून्य है। तो हम लिख देंगे एक्स स्क्वायर का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक बराबर शून्य, यानी यहाँ पे इस व्यंजक में एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, शून्य है। प्रश्न पाँच, एक्स माइनस एक गुना एक्स प्लस एक, तो प्रश्न क्या है, एक्स माइनस एक गुना एक्स प्लस एक, तो ये कौन सा सूत्र पे है, ये है ए माइनस बी गुना ए प्लस बी के सूत्र पे। तो A square minus B square बराबर होता है ए माइनस बी गुना ए प्लस बी। देखिए A square minus B square बराबर क्या होता है, ए माइनस बी गुना ए प्लस बी। तो A minus B, A minus B गुना A plus B, A plus B यानी यानी ए के जगह पे एक्स है और बी के जगह पे क्या है, एक है। तो ए माइनस बी गुना ए प्लस बी बराबर क्या लिख देंगे, A square minus B square. तो हम लिख देंगे ए स्क्वायर यानी X square minus A square minus B square यानी एक का वर्ग। तो ए के जगह पे एक्स है तो एक्स स्क्वायर लिख देंगे माइनस एक का स्क्वायर, यानी इसको लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस एक। एक का वर्ग एक होता है, यानी एक गुना एक कितना होगा, एक। तो इसको हम लिख लेंगे एक्स स्क्वायर माइनस एक, और इसको हम लिख सकते हैं एक गुना एक गुना एक्स स्क्वायर माइनस एक। अब एक्स स्क्वायर को हम यहाँ पर सिर्फ एक्स स्क्वायर है, इसके आगे कुछ नहीं है, तो एक गुना एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं इसको। देखिए बीच में बिंदु का मतलब क्या है, गुना में है, तो एक गुना एक्स स्क्वायर भी लिखेंगे तो भी एक्स स्क्वायर ही रहेगा, क्योंकि एक गुना एक्स स्क्वायर क्या होता है, एक्स स्क्वायर। तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हो गया, एक हो गया यहाँ पे। तो एक्स स्क्वायर का तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हो गया, एक हो गया। तो हम लिखेंगे अतः एक्स स्क्वायर का गुणांक बराबर एक। एक्स स्क्वायर का गुणांक बराबर क्या हो गया यहाँ पे, एक। ठीक है, क्योंकि एक्स स्क्वायर के आगे कुछ नहीं है तो एक तो जरूर है, क्योंकि एक से अगर एक्स स्क्वायर को गुना कर देंगे तो एक्स स्क्वायर ही रहेगा, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक हो गया एक। तो इस तरह से इसको हल करेंगे।